मैं महेंद्र कुमार जाजोरिया, एसोसिएट प्रोफेसर भूगोल विभाग, बाबू शोभाराम राजकीय कला महाविद्यालय, अलवर। आज का हमारा टॉपिक है संसाधन भूगोल के अध्ययन के उपागम। भूगोल की विभिन्न शाखाओं की तरह संसाधन भूगोल के अध्ययन की भी विभिन्न विधियाँ उपागम हैं। ये निम्नलिखित हैं। नंबर एक, क्रमबद्ध अध्ययन। इस विधि द्वारा संसाधनों को अलग अलग अध्यायों में विभक्त करके अध्ययन करते हैं। उदाहरणार्थ कृषि फसलों का अध्ययन, गेहूं, चावल, मक्का आदि पृथक अध्यायों, खनिज संसाधनों का लोहा, मैंगनीज, अभ्रक, तांबा, सोना, चांदी आदि अध्यायों में, शक्ति में तथा संसाधनों का अध्ययन कोयला, पेट्रोलियम, परमाणु ऊर्जा, जल विद्युत आदि अध्यायों में विभक्त कर लिया जाता है। विभिन्न अध्यायों या प्रकरणों में विभाजित कर अध्ययन करने के कारण इसे प्रकरणबद्ध उपागम भी कहते हैं। विश्व की विभिन्न राजनीतिक इकाइयों, देशों की सीमाओं में संसाधनों के उत्पादन तथा उपयोग का अध्ययन क्रमबद्ध व प्रादेशिक दोनों विधियों से किया जा सकता है। नंबर दो, प्रादेशिक अध्ययन। प्रादेशिक उपागम द्वारा किसी प्रदेश को अध्ययन की एक इकाई मानकर उसके अध्ययनों का, उसके संसाधनों का विवरण प्रस्तुत किया जाता है। उदाहरणार्थ भारत को संसाधन अध्ययन की इकाई मानने पर उसमें खनिज व शक्ति संसाधनों, जैविक संसाधनों, कृषि संसाधनों, जल एवं मृदा संसाधनों के मानवीय उपयोग तथा जनसंख्या का क्रमबद्ध प्रकरणात्मक अध्ययन किया जाएगा। प्रादेशिक उपागम द्वारा विश्व कृषि का अध्ययन करने पर विभिन्न फसलों को प्रकरणबद्ध करके एक एक फसल का प्रदेशों के उत्पादन क्रमानुसार विवरण प्रस्तुत करना होगा। प्रादेशिक अध्ययन निम्नलिखित रूपों में होता है। नंबर एक, आकृतिक प्रादेशिक अध्ययन। इस विधि में सर्वत्र समान लक्षणों वाले प्रदेश को एक इकाई माना जाता है, जिसके क्षेत्रफल में प्राकृतिक लक्षणों की समरूपता मिलती है। हिमालय पर्वतीय प्रदेश, गंगा का डेल्टाई प्रदेश, स्टेपी प्रदेश आदि इसी प्रकार के प्रदेश हैं। दक्कन के पठार को एक प्रदेश मानकर उसके संसाधन भूगोल का अध्ययन कोयले के उत्पादन, खनिजों में मैंगनीज, बॉक्साइट, लोहा के उत्पादन व उपयोग, वन संसाधन, मृदा संसाधन में कपास एवं गन्ना उत्पादन, जनसंख्या वितरण, निर्माण उद्योगों तथा परिवहन जाल आदि का संसाधन उपयोग की दृष्टि से अध्ययन विभिन्न अध्यायों के अंतर्गत किया जाता है।
जाति प्रादेशिक अध्ययन। पृथ्वी पर एक समान भौतिक समरूपता रखने वाले प्रदेशों को जातीय प्रदेश कहते हैं, जैसे मानसूनी प्रदेश, भूमध्य सागरीय प्रदेश, उष्णकटिबंधीय वर्षा, प्रचुर वन प्रदेश, शीतोष्ण घास के प्रदेश आदि। संसाधन भूगोल का इस उपागम द्वारा अध्ययन करने पर किसी एक संसाधन, खनिज, कृषि अथवा उद्योग का उक्त प्रदेश की समरूपता से संबद्धता के संदर्भ में अध्ययन किया जाता है। जैसे मानसूनी प्रदेश एक ऐसा जातीय प्रदेश है जहाँ चावल की कृषि के लिए मृदा, जलवायु तथा मानव संसाधन सर्वाधिक उपयुक्त हैं, जबकि भूमध्य सागरीय प्रदेश में रसदार फलों की प्रधानता है। नंबर तीन, कार्यात्मक प्रादेशिक अध्ययन। इस उपागम द्वारा ऐसे क्षेत्रों को एक प्रदेश माना जाता है जिसके संपूर्ण क्षेत्र में एक समान संसाधन, पर्यावरण उपलब्धता एवं उपयोग पाया जाता है। यहाँ सर्वत्र एक समान कार्य अथवा संगठन की समानता होती है, जो विशिष्ट गत्यात्मक कार्य, परिवहन व यातायात द्वारा परस्पर संबंध होते हैं। पशुचारण प्रदेश, कृषि प्रदेश, निर्माण उद्योग प्रदेश तथा भूमि उपयोग प्रदेश ऐसे ही कार्यात्मक प्रदेश हैं। निर्माण उद्योग प्रदेशों में चीन के दक्षिणी मंचूरिया, उत्तरी चीन, यांगटीसी घाटी, संयुक्त राज्य अमेरिका के पिट्सबर्ग, यंग यंगस्टाउन तथा शिकागो गाड़ी क्षेत्र, जापान के उत्तरी Kyushu, Osaka, Kobe, Tokyo, Yokohama तथा होक्काइडो, रूस के मास्को, टूला, कुजबास, फ्रांस का लॉरेन तथा जर्मनी का रूर क्षेत्र लोहा इस्पात तथा मशीनों के निर्माण के निर्माण के प्रदेश हैं। इसी प्रकार भूमध्य सागरीय समीपवर्ती क्षेत्र कैलिफोर्निया घाटी, दक्षिणी अमेरिका के मध्य चिली, अफ्रीका के दक्षिणी पश्चिमी भाग में कैप प्रांत तथा दक्षिणी पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया, उत्तरी न्यूजीलैंड भूमध्य सागरीय कृषि वाले प्रदेश हैं। नंबर चार, विशिष्ट प्रादेशिक अध्ययन। इसमें ऐसे भूभागों को एक प्रदेश माना जाता है जिनके समस्त क्षेत्र में भौतिक तत्वों के साथ मानवीय क्रियाकलापों, आर्थिक परिवेश में भी समरूपता होती है। ये प्रदेश अपने आकार, संरचना तथा विशिष्ट आर्थिक क्रियाओं के द्वारा निर्धारित होते हैं। भारत की दामोदर घाटी, जर्मनी की रूर बेसिन इसी क्रम के प्रदेश हैं। संसाधन भूगोल का महत्व। वर्तमान युग में तीव्र गति से हो रहे आर्थिक विकास के दौर संसाधन भूगोल का महत्व बढ़ा बढ़ता जा रहा है।
इसके अध्ययन बिना आर्थिक तंत्र को चलना असंभव सा प्रतीत हो रहा है। विश्व के विभिन्न देशों की आर्थिक दशा में हो रहे परिवर्तनों के बारे में जानकारी वहाँ की संसाधन उपलब्धता तथा कमी के अध्ययन से हो सकती है। आर्थिक समस्याओं की जानकारी के लिए संसाधनों का भू आर्थिक दृष्टिकोण द्वारा अध्ययन किया जाना आवश्यक है। प्रत्येक देश की बदलती अर्थव्यवस्था की औद्योगिक उत्पादों तथा कृषि संसाधनों की स्थिति के अनुसार ही अंतर्राष्ट्रीय बाजार तय होते हैं। किसी देश में खनिज एवं ऊर्जा संसाधनों के भंडारों के होने से वह अंतर्राष्ट्रीय परिवेश अपना प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष प्रभाव अवश्य रखता है। अनेक बार खनिज संपन्न क्षेत्र सामरिक दृष्टि से विवाद का केंद्र बन जाते हैं। ग्रीनलैंड द्वीप में सामरिक खनिजों की अधिकता के कारण उस पर संयुक्त राज्य अमेरिका तथा रूस उस पर आधिपत्य रखना चाहते हैं। इस प्रकार कैस, कैस्पियन सागर के तेल क्षेत्रों पर रूस, ईरान, अजरबैजान, कजाकिस्तान तथा तुर्कमेनिस्तान का अधिकार है। लेकिन दक्षिणी पश्चिमी एशिया के पेट्रोलियम भंडारों की तरह ही यहाँ भी पूंजीवादी एवं साम्यवादी शक्तियों के मध्य विवादित स्थल भू राजनीति का स्थल बनता जा रहा है। भारत जैसे अनेक बड़े देश खनिज तेल की प्राप्ति के लिए कुवैत एवं बहरीन जैसे छोटे देशों पर निर्भर रहना पड़ रहा है। इन सभी मुद्दों का अध्ययन संसाधन भूगोल में मिलता है। संसाधन भूगोल का अध्ययन निम्नलिखित समस्याओं का समाधान प्रस्तुत करने के कारण भी महत्वपूर्ण है। नंबर एक, संसाधनों की मांग एवं पूर्ति का निर्धारण। आज किसी भी देश में बढ़ती जनसंख्या की मांगों के लिए विभिन्न संसाधनों की आपूर्ति किस प्रकार की जाए ताकि इन आवश्यकताओं की संतुष्टि से संभव हो सके तथा मनुष्य का जीवन स्तर ऊँचा हो सके। वर्तमान में बढ़ती हुई जनसंख्या के दौर में संसाधनों की कमी होना स्वाभाविक है, जबकि विश्व की जनसंख्या 2001 में 613.4 करोड़ तथा 2011 में 700 करोड़ हो चुकी है। इस जनसंख्या का दबाव संसाधनों पर पड़ने से वहाँ की पारिस्थितिक तंत्र को भी खतरा उत्पन्न हो गया है, हो जाता है। इन सभी स्थितियों के समाधान संशोधन संसाधन भूगोल युक्ति संगत प्रस्तुत करता है। प्राकृतिक संसाधनों का प्रबंधन। संसाधन भूगोल का अध्ययन इसलिए भी महत्वपूर्ण है कि किस प्रकार हम अपने प्राकृतिक संसाधनों का प्रबंधन एवं नियोजन करें कि राष्ट्रीय दृष्टि से उनकी पोषणीयता बनी रहे तथा भावी पीढ़ियों को संसाधन संकट या पारिस्थितिकीय संकट का सामना नहीं करना पड़े। प्राकृतिक संसाधनों के उपयोग एवं संरक्षण की विधियाँ मनुष्य के विभिन्न क्षेत्रों में वैज्ञानिक एवं तकनीकी ज्ञान पर निर्भर करती हैं। इन पर राजनीतिक नीतियों का भी प्रभाव पड़ता है। इसलिए संसाधन भूगोल का प्रत्येक सभ्य एवं सामाजिक नागरिक के समान ही राजनीतिज्ञों एवं नियोजन करने वाले अर्थशास्त्रियों के लिए भी महत्वपूर्ण है।
आर्थिक तंत्र का निर्माण करने वाले लोगों के लिए भी संसाधन भूगोल का ज्ञान आवश्यक है, क्योंकि आर्थिक प्रगति के लिए वे पारिस्थितिकी तंत्र में असंतुलन उत्पन्न कर देते हैं। संसाधनों के उत्पादन का वास्तविक संसाधन भूगोल से ही मिलता है। विभिन्न क्षेत्रों में उद्योगों की स्थापना के लिए आवश्यक कच्चे माल की जानकारी संसाधन भूगोल द्वारा ही प्राप्त होती है। विभिन्न कच्चे माल के स्रोत कहाँ हैं, उनकी औद्योगिक उपक्रम तक आने में परिवहन लागत कितनी होगी तथा उसके उत्पाद का अंतर्राष्ट्रीय बाजार कितनी दूरी पर होगा, इन सभी प्रश्नों के उत्तर संसाधन भूगोल में मिलते हैं। वर्तमान संसाधन संकट के दौर में हमें विभिन्न संसाधनों के अवनयन की पर्याप्त जानकारी मिलती है, जिस आधार पर हम उक्त संसाधन के संरक्षण की रणनीति बनाते हैं। जैसे विश्व में हो रहे वनोन्मूलन, मृदा अपरदन, जैव विविधता ह्रास, ऊर्जा संकट, जल संकट, जलवायु परिवर्तन आदि भी आदि की पर्याप्त जानकारी मिल रही है, जिससे सभी नागरिक अवगत होकर इनके संरक्षण एवं संतुलन के प्रति अपना दृष्टिकोण बनाते हैं। इस प्रकार वर्तमान आर्थिक एवं प्रौद्योगिकी युग में संसाधन भूगोल का अध्ययन महत्वपूर्ण बनता जा रहा है।